अब जिस app को मैं काफी दिनों से वालपेपर डाउनलोड करने के लिए यूज कर रहा हूँ उसका नाम है डोप वाल्स अब इस app में आपको हर टाइप के हाई क्वाल्टी वालपेपर्स देखने को मिल जाते हैं इसमें आपको popular और random वालपेपर्स का भी option मिल जाता है इसके लावा इसमें आपको category का भी option मिलता है like aesthetic, anime, minimal, superhero, gaming और भी बहुत सारे तो आपको जिस भी category का वालपेपर पसंद है आप उस category से उस वालपेपर को डाउनलोड कर सकते हो तो डोप वाल्स की तरह ही आज मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ ऐसे amazing and interesting वालपेपर के apps जिनने मैं personally काफी दिनों से वालपेपर डाउनलोड करने के लिए यूज करता आ रहा हूँ और जिन में आपको काफी high quality के वालपेपर देखने को मिल जाएंगे तो उन वालपेपर apps के बारे में जानने के लिए इस वीडियो pen तक बने रहिए तो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सिधार्थ और आप देख रहे हैं ट्रिकी बॉय से चैनल स्टार्ट करते हैं जिसें भी वालपेपर के apps मैंने इस वीडियो में बताए हैं उनका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इससे पहले भी मैंने बेश्ट वालपेपर apps के उपर एक वीडियो बनाया है तो उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप उसे भी चेक कर सकते हो अगर आप बहुत ही simple, minimal and clean type के wallpapers यूज़ करना पसंद करते हो तो इस चौथे नंबर के app जिसका नाम है Nothing But Walls इसको try कर सकते हो इसमें आपको minimal, emulate, pastel, gradient, vibrant इस type के neat and clean high quality के wallpapers देखने को मिल जाते हैं जिने आप as a nova setup भी customize करके यूज़ कर सकते हो इसमें आपको category का भी option मिल जाता है, तो आप किसी एक specific category से भी wallpaper download कर सकते हो अब अगर आप superheroes के काफी बड़े वाले fan हो और especially कोई एक ऐसा app खोज रहे हो जिसमें आपको बस superheroes के wallpapers मिलें, वो भी high quality में तो इस लिस्ट में तीसरे नमबर का जो app है, जिसका नाम है comic me ये आपके लिए काफी useful होने वाला है क्योंकि इसमें आपको Marvel और DC के सारे superheroes के high quality wallpapers देखने को मिल जाते हैं like Antman, Aquaman, Batman, Black Panther, Black Adam, Iron Man और भी बहुत सारे तो अगर आप बस superheroes के wallpapers को download करने के लिए कोई app खोज रहे हो तो आप इस app को try कर सकते हो बात करें अगर दूसरे नमबर के wallpaper app की तो ये थोड़ा different type का wallpaper app है जिसका नाम है tap it अब इसमें आपको कोई wallpapers देखने को नहीं मिलेंगे इसमें बस आपको एक customization screen मिल जाएगी और वो भी एक random color के साथ जिस पे आप उपर नीचे दाएं बाएं swipe करके wallpaper के pattern, color और effect ये सारी चीजे change कर सकते हो या मैं ये कहूँ कि खुद से एक wallpaper generate कर सकते हो generate की गए wallpaper को आप edit भी कर सकते हो तो जिस भी type का आपको wallpaper पसंद है वैसा wallpaper आप इसमें generate करके use कर सकते हो अल्राइट अब जो इस list में final याने number one पे wallpaper app है इसका नाम है wall spy अब इस app को मैंने इससे पहले भी best wallpaper वाले apps में cover किया था और दुबारा include करने का reason ये है कि इसका interface आपको बहुत ही clean and minimal देखने को मिलता है और इसमें आपको हर category के wallpapers भी मिल जाते हैं like horror, game, colorful, cartoon, minimal और भी बहुत सारे इसके अलावा इसमें आपको trending and features का भी section मिल जाता है बट इसका plus point ये है कि इसमें आप किसी भी company के smartphone के stock wallpapers को भी download कर सकते हो जो कि आपको हर app में देखने को नहीं मिलता तो ये थे top 5 best android wallpaper apps of 2022 I hope ये apps and video आपको पसंद आए होंगे अगर ये wallpaper apps आपको पसंद आए हों तो इस video को like कीजिएगा इन 5 ओ wallpaper के apps में से कौन सा app आपको सबसे बढ़िया लगा comment में जरूर बताईगा और ये वीडियो अपने दोस्तों और family members के साथ जरूर share कीजिएगा और चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe करने के साथ साथ bell icon पे press करके all पे tap कर लिजेगा ताकि future में मैं जब भी कोई ऐसी interesting ठीक और customization वाली वीडियो अपलोड करूँ तो उसका notification आपको फटा फट मिल सके तो तब तक के लिए thanks और watching मिलते हैं नए वीडियो के साथ see you soon